गुद मॉर्निंग चिल्रेन, साय राम, hope you all are fine and safe at your places, yes, okay So children, today with subject we are going to study, आज हम कुन सा विशे पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे विशे हिंदी So बच्चों, आपने हिंदी में परिवेश बुक की इससे जो मैंने पहले आपको पढ़ाया है, सारी exercise complete की है, yes, okay, very good So children, आज हम फिर से अपनी हिंदी परिवेश बुक की बुक exercise करेंगे, जिसमें आज हम cover करेंगे, page number 63 and 65 आज हम page number 63 और 65 अपनी हिंदी परिवेश बुक में करेंगे, ठीक है So बच्चों देखिए, यह है page number 63 और यह है page number 65, ओके So आप सब लोग अपनी हिंदी परिवेश बुक ओपन कीजिए, pencil और eraser के साथ ready हो जाईए, ठीक है और आप सब को मेरे साथ अपनी बुक में exercise करनी है Okay children, so all of you be ready with your Hindi परिवेश बुक, we are going to complete page number 63 and 65 in Hindi परिवेश workbook Okay, let's start, yes Okay children, all of you are ready with your Hindi परिवेश workbook Okay, so now shall we start, all of you have taken out your pencil eraser, yes So now children, open page number 63, come on fast, all of you have opened this page, 63, okay So now heading is, चार्वर्णों वाले शब्द, आज हम क्या करने वाले हैं, चार्वर्णों वाले शब्द So, पढ़िए, समझे और लिखी, आपको पता है ना हम कैसे करते हैं, पहले हम पढ़ते हैं, फिर हम अक्ष्रों को मिलाके लिखते हैं, yes चलो अब हम स्टार्ट करते हैं, ओके, yes तो यह है बच्चो, अद्रक, यह चितर किस चीज़ का है, अद्रक, अद्रक, अद्रक तो बच्चो हम अद्रक, अ में द को जोड़ेंगे, द में र को जोड़ेंगे, र को का में जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, अद्रक ठीक है क्या लिखा हमने अदरक अब अगला चित्र है हमारा क्या है ये चलो पढ़ेंगे हम उपवन उपवन ये क्या है उपवन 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 ठीक है अब नेक्स्ट चित्र है हमारा चलो अब हम पढ़ेंगे कट हल तो ये क्या है कट हल क प्लस्ट प्लस हा प्लसला कट हल कट हल क्या है ये कट हल अब हमारा अगला चित्र क्या है ये चलो पहले हम पढ़ेंगे अजगर अजगर क्या है ये अजगर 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 अब हम लिखेंगे क्या बनेगा अजगर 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 अब हमारा नेक्स्ट चित्र क्या है ये खट माल खट मल क्या है ये खट माल खट मल खट मल खट मल खट मल ओके अब हमारा नेक्स्ट चित्र किस चीज़ का है ये क्या है ये चलो पहले हम पढ़ेंगे ब र ग द बर गद तो क्या है ये बर गद अब हम लिखेंगे ब प्लस र प्लस ग प्लस द बर गद बर गद बर गद ओके अब हमारा नेक्स्ट चित्र किस चीज़ का है ये चलो पढ़ें येस तरकश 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 तो बच्चों क्या है ये तरकश त प्लस र प्लस क प्लस श तरकश तरकश क्या है ये तरकश अब हमारा अगला चित्र क्या है बच्चों ये बताईए आप लोग येस चलो पढ़ें अब हमारा अगला चित्र बच्चों क्या है ये थर्मस अब हमारा अगला चित्र वच्चों क्या है ये चलो typically पढ़ें हाँ शलगम क्या है ये शलगम श में ल को जोड़े श प्लस ल प्लस ग प्लस मा शलगम शलगम क्या है ये शलगम ठीक है अब हमारा अगला चित्र बताओ क्या है ये किस चीज का चित्र है चलो रीट करेंगे हम हलगम किस चीज का चित्र है ये हलगम तो ह, प्लस ल, प्लस ध, प्लस र, हल्धर हल्धर बच्चों आपको ये वर्ग अपनी हिंदी की बुप में करना है अब आप लोग ओपन कीजिए पेज नमबर 65 ओपन किया समने पेज नमबर 65 येस सो अब हम स्टार्ट करेंगे लिखना, ओके ओके चिल्डर्ण चलो स्टार्ट करें येस हर चित्र के पहले अक्षर को जोड़कर नीचे दिये गये चित्र का नाम लिखीए अब हमें क्या करना है चित्र के पहले अक्षर को जोड़के जो नीचे चित्र दिया गया है उसका नेम लिखना है हमने किया है ना पहले भी इस exercise को तो अब हम फिर से करेंगे अब हम करेंगे चार बढ़ना वाले शब्द का देखो बच्छो एक example दिया हुआ है यह है शहर यह है लट्टू गमला मतर तो हमने इन चित्रों के पहले अक्षर को लिखा जिसे शह से शहर लट्टू गमला मतर फिर हमने इन सब को जोड़ दिया शह प्लस लट्ट गमला शल गम ठीके हम ऐसे ही करेंगे ओके चलो हम स्टार्ट करते हैं हम बताओ चुल्रन यह किस चीज़ का चित्र है यह बकरी ब से बकरी फिर यह क्या है रत रसे रत फिर है गमला गसे गमला फिर है दवात दसे दवात अब हम इन अक्षरों को जोड़ेंगे ब प्लस र प्लस ग प्लस द क्या बनेगा यह चित्र की चीज़ का है इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया है न बरगद येस बरगद तो हमें लिखेंगे बरगद ठीक है बरगद अब हमारा अगला चित्र मलब अगला है यह क्या है छोटे उसे उल्लू फिर है यह क्या है पतंग वह से बतंग फिर क्या है यास वह से वक फिर क्या है न से नत देखो यह हैं न असे नत तो अक्षर कौन कौन से है उपवन उप पलस पलस वप पलस न उपवन यह चितर किस चीज का है उपवन का है तो हम यह लिखेंगे उपवन यह चिलर्ण यह प्रेंट पेज नमबर 65 5. You all have to do your all work in your Hindi परिवेश वोग, ओके चिलर्ण आप सबका सारा work complete होना चाहिए ओके चिलर्ण थैंक यू सायराम, ठेक केर